Hello students, welcome back again. YouTube community post जो हमने किया था कि किस सेमेस्टर की लाइव क्लासेस हम स्टार्ट करें, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस आए और सबसे ज़्यादा जो मेजोरिटी में जो मैसेज आए हैं वो हैं थर्ड सेमेस्टर के। तो हम आ, क्योंकि हमने पहले ही आपको अनाउंस किया था कि जिस जिसका भी ज़्यादा वोट होगा, जिस सेमेस्टर के लिए सबसे ज़्यादा वोट होगा, हम उसकी क्लासेस सबसे पहले स्टार्ट करेंगे। तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं कल से यूट्यूब पर लाइव क्लास फाइव पी एम। कितने बजे? क्योंकि सबसे ज़्यादा ना बच्चों ने यही सजेस्ट किया कि इवनिंग टाइम में होना चाहिए। इवनिंग टाइम में आई थिंक फाइव पी एम सबसे बेस्ट टाइम है। ओके, इस टाइम तक सभी बच्चे फ्री भी हो जाते हैं और आराम से बैठ करके आप क्लास ले सकते हो। फाइव पी एम हमारी क्लास होगी। क्लास हम किस सब्जेक्ट के लेने जा रहे हैं? Partial differential equation. ये इसलिए हमने चूज़ किया पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन क्योंकि जिन यूनिवर्सिटीज़ का सिलेबस चेंज हुआ है, एग्जाम्पल के लिए कुरुक्षेत्रा और C R S U third semester में उनके डिफरेंशियल इक्वेशन है, तो उस डिफरेंशियल इक्वेशन में जो पीडी के चैप्टर्स इंक्लूड करे गए हैं वही चैप्टर्स हम यहाँ पे जो वो डिस्कस करेंगे। ऑलराइट, शेड्यूल आपको कंप्लीट यहाँ पर बताने वाले हैं। जिन स्टूडेंट्स के यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के मैसेजेस आए थे, इनके भी काफ़ी स्टूडेंट्स के मैसेजेस हैं, बट इनकी क्लासेस हम सेकंड और थर्ड प्लेस पर रखेंगे। एक और यहाँ पर फर्स्ट और फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए टास्क है कि आप इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में नेक्स्ट जो हमारा वीक होगा उसमें आप फर्स्ट सेमेस्टर की क्लासेस चाहते हैं या फिफ्थ सेमेस्टर की क्लासेस चाहते हैं, ऑनलाइन जो हमारी यूट्यूब पर लाइव क्लासेस होने वाली हैं, आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जिसके ज़्यादा वोट होंगे, फिफ्थ सेमेस्टर के ज़्यादा वोट होंगे तो फिफ्थ सेमेस्टर की स्टार्ट करेंगे। और बुक भी आप प्रेफर कर सकते हो, कौन सी बुक आप चाहते हैं कि कौन सी बुक हम स्टार्ट करें। यहाँ पर हमने नहीं पूछा था क्योंकि ये मैं इसलिए लेकर चली हूँ कि मेजोरिटी में स्टूडेंट्स के ये जो चैप्टर्स हैं वो काम आने वाले हैं। जिन स्टूडेंट्स के रीअपियर है या फिर जैसे कि बहुत सारे ऐसी यूनिवर्सिटीज इनका थर्ड सेमेस्टर सिलेबस यही है जिसमें partial differential equation, statics, advance calculus, यही तीनों बुक्स हैं। तो पीडी की बुक हमने यहाँ पे रखी है क्योंकि लेनी तो क्लास आज ही थी, लेकिन मैं कल जो अच्छे से प्लानिंग नहीं कर पाई। क्यों नहीं कर पाई? थोड़ा सा बिजी थे, स्मार्ट बोर्ड की हम यहाँ पे इंस्टॉलमेंट कर रहे हैं और होप्स हो कि नेक्स्ट मंडे तक आप जो हो यानी कि नेक्स्ट जो हम लाइव क्लास लेंगे, नेक्स्ट वीक में जो लाइव क्लास स्टार्ट करेंगे वह हम स्मार्ट बोर्ड पे स्टार्ट करें, है ना। तो तब तक हम इसी से काम चलाते हैं। देखिए, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में हम कौन कौन से चैप्टर्स करने वाले हैं। कल है थर्टीन अगस्त, है ना। थर्टीन अगस्त को हम करेंगे formation of partial differential equation. छोटा सा चैप्टर है, इजी सा चैप्टर है, जो बेसिक है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो सब हम डिस्कस करेंगे। कंप्लीट चैप्टर हम एक ही क्लास में इसको पूरा करने वाले हैं, ठीक है। फोर्टीन अगस्त को हम करेंगे first order linear partial differential equation. Fifteenth अगस्त को करेंगे first order non linear partial differential equation. But यहाँ पर जो सिक्सटीन और सेवनटीन अगस्त है इसमें भी हम इसी चैप्टर को डिस्कस करेंगे। क्यों? क्योंकि ये चैप्टर अपने आप में बहुत सारा कंटेंट रखता है और एक क्लास में मैं इसको कवर नहीं करवा पाऊंगी।
इसमें बहुत सारे मेथड्स आ जाते हैं first order non linear partial differential equation, इसलिए ये एक क्लास में कंप्लीट नहीं होगा, हमें इसकी तीन क्लासेस ही लेनी पड़ेंगी। ओके, तो ये पूरा का पूरा थ्री चैप्टर्स हम कंप्लीट करने वाले हैं। हमारा जो वीक स्टार्ट हो चुका है और अगर कोई भी स्टूडेंट कोई अपने डाउट शेयर करना चाहता है तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हम नाइन ओ क्लॉक आज ही रात नौ बजे हम लाइव जो हो चिट चैट कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके कमेंट आते हैं कि आप डिस्कस करना चाहते हैं सिलेबस के रिगार्डिंग, आपका कोई भी क्वेश्चन है अगर आप डिस्कस करना चाहते हैं तो हम ज़रूर नौ बजे लाइव होंगे और आप वहाँ पर अपने सारे जो डाउट्स है या फिर अपने जो सिलेबस के रिगार्डिंग है, सेमेस्टर के रिगार्डिंग है, वो डाउट्स आप कर सकते हो। मतलब उसमें हम पढ़ाई नहीं करेंगे, सिर्फ चैट्स करेंगे, ओनली काम की बातें है ना। चलिए जी, इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट वीक होगा उसमें क्योंकि आगे आगे बहुत सारे फेस्टिवल्स भी आने वाले हैं, रक्षाबंधन भी आएगा, उस दिन तो हम ऑफ रखेंगे। खैर खैर शेड्यूल आपको मिल जाएगा, जो भी नेक्स्ट वीक के लिए हम फिफ्थ सेमेस्टर लेके चलेंगे या फर्स्ट सेमेस्टर लेके चलेंगे, वो लेके चलेंगे अकॉर्डिंग टू your votes. ठीक है, आप यहाँ पे वोट करेंगे या तो कम्युनिटी पोल पर आप डाल सकते हो, जहाँ पर हमने पोस्टर डाला हुआ है वहाँ पर भी काउंट किए जाएंगे कितने फर्स्ट सेमेस्टर के वोट हैं, कितने फिफ्थ सेमेस्टर के वोट हैं। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी देखा जाएगा कि मेजॉरिटी में जिसके होंगे वही जो सेमेस्टर हम स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, चलिए जी, ये तो हमारी बात हुई कि कल हम आने वाले हैं, लाइव आने वाले हैं, लाइव पढ़ने वाले हैं, तो अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है। एंड जहाँ तक टाइम की बात है तो 5 पी एम मुझे लगता है कि सभी स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट टाइम होगा। फिर भी अगर कोई इश्यू है तो आप शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट थिंग इज़, जहाँ पर हमने एक फ्री online test शेयर किया है यूट्यूब कम्युनिटी में, आप अगर आप जाके देखेंगे तो कम्युनिटी में भी हमने शेयर किया हुआ है। टेलीग्राम अगर आपने ज्वाइन कर रखा है, टेलीग्राम ग्रुप पर भी हमने शेयर किया हुआ है। टेलीग्राम ग्रुप का नेम चेंज कर दिया गया है, new era maths नाम से ही वहाँ पर अपना जो अपना चैनल का लोगो है वही लोगो वहाँ पर लगा दिया गया है, तो ताकि आप इसको ईजीली पहचान पाएँ, है ना। तो जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पर भी वो टेस्ट मैंने शेयर किया था। ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट उस टेस्ट को सॉल्व करें और देखिए, आप चाहे फर्स्ट सेमेस्टर के हों, second semester, third, fourth, fifth, six, किसी भी सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, आप इस टेस्ट को ज़रूर से ज़रूर करके देखिएगा। मेरी तरफ से मैंने ईजी से ईजी क्वेश्चंस वहाँ पर डाले हैं, आप खुद को एग्जामिन कर सकते हो कि कितना आप जो हो वो उस टेस्ट को कर पाते हो। बहुत ही बेसिक से क्वेश्चंस भी हैं, बहुत ही बेसिक से क्वेश्चन है। आई थिंक कैलकुलस का ये टेस्ट है और मुझे नहीं लगता कि फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट जो फर्स्ट चैप्टर कर चुके हैं लिमिट एंड कंटिन्यूटी, उनके लिए भी ये टफ होने वाला है। बिल्कुल नहीं, बहुत ईजी रहेगा। अगर आपने चैप्टर कर लिया है तो डेफिनेटली आपके लिए ईजी रहेगा। ओके, तो आप किसी भी सेमेस्टर के स्टूडेंट इसको ज़रूर जो हो सॉल्व कीजिएगा और आपको अपने मार्क्स सॉल्व करते ही पता चल जाएगा, हमें भी पता चल जाएंगे कि आपने अगर वो टेस्ट सॉल्व किया है तो आपके कितने मार्क्स आए हैं, ये पूरा का पूरा डाटा मुझे मिल जाएगा। इसके बाद जो हमारे टॉप फाइव स्टूडेंट होंगे जिन्होंने ये एग्ज़ाम या टेस्ट जो अटैम्प्ट किया है, और इसके बाद जो हमारे टॉप फाइव स्टूडेंट या टॉप फाइव जो इस सबसे ज़्यादा नंबर लेने वाले स्टूडेंट होंगे, उनके लिए SURPRISE रहेगा फोर्टीन्थ एंड फिफ्टींथ अगस्त को।
ओके, तो ये सब हम, अ, डिस्कस करेंगे। अभी ये सब के लिए SURPRISE है कि क्या, अ, सभी स्टूडेंट्स के लिए क्या SURPRISE रहने वाला है जो TOPPER होंगे, तो ये सभी के लिए भी SURPRISE रखते हैं, ठीक है। बाद में हम अनाउंस करेंगे कि आपके लिए क्या SURPRISE है। अभी ज़्यादा से ज़्यादा इस टेस्ट को सॉल्व करो, अपने फ्रेंड्स में शेयर करो कि ये टेस्ट, अ, जो आपको सॉल्व करना है, नेक्स्ट वीक आपको नेक्स्ट टेस्ट मिल जाएगा जिसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करना है। इस टाइप के टेस्ट अगर आप सॉल्व कीजिएगा तो आपको खुद को पता चलेगा कि अगर हम हमारी बुक से हट करके अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं या, अ, हमारे जो सिलेबस है इसके बेसिक के अकॉर्डिंग अगर हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो कितना हम कर पाते हैं। तो ये खुद को एक टेस्ट करने वाली बात है ना, तो इसमें ज़्यादा हेडेक भी नहीं लेना है। लेकिन हाँ, टॉप 5 स्टूडेंट्स के लिए डेफिनेटली SURPRISE होगा। अनाउंस करेंगे, लाइव क्लास में अनाउंस करेंगे। तो ये स-, जो सारी इन्फॉर्मेशन है प्लीज़ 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 अपने फ्रेंड्स में, क्लासमेट्स में शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जो हम क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं इसमें अटेंड हो पाएँ। ओके, तो रात को लाइव मिलते हैं क्लास में, आप वहाँ पर भी अपने जो क्वेश्चन आंसर्स हैं शेयर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, यानी कि रात को 9 बजे। Bye, take care.